नमस्कार दोस्तों, मैं दीप्ति गुप्ता स्वागत करती हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Pariksha Plus पर। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर इंग्लिश के क्वेश्चंस जो कि uptet 2019 में आए हुए हैं। हमारी वीडियो में 15 क्वेश्चन रहेंगे, वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा, आपको ये वीडियो ज़रूर हेल्प, हेल्पफुल साबित होगी। ठीक है, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को बता दूं, हमारे ऐप पर सुपर टेट, यूपी टेट और ctet के कोर्सेज चल रहे हैं शिक्षक भर्ती से रिलेटेड, क्योंकि आपको शिक्षक भर्ती में अगर इस बार बैठना है तो आपको ctet या UPTET आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। तो आप सभी इन बातों को ध्यान में रखते हुए अगर आप क्वालिटी कंटेंट चाहते हैं बिल्कुल ऑप्टिमम फीस में, तो आप सभी हमारे ऐप से जुड़ सकते हैं, हमारे साथ जुड़ सकते हैं। इसके लिए अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इन दोनों नंबर्स पे कॉल करके अपनी क्वेरीज को सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद हम सभी वीडियो को वीडियो की शुरुआत करते हैं बिना अपने टाइम को वेस्ट किए। ठीक है, पहले क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा कि which one of the following sentences is in passive voice, यानी कि आपका इन चारों में से कौन सा ऐसा सेंटेंस है जो कि पैसिव वॉइस में है। ठीक है, पहला है आपका the teacher scolded him for being late, some boys were helping the wounded man, या फिर my watch was lost, या फिर समवन मे स्टील the bicycle. देखिए, लास्ट वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था कि कोई भी काम अगर एक्टिवली हो रहा है, ठीक है, मतलब डायरेक्ट सीधा एक तरीके से काम किया जा रहा है तो वो एक्टिव वॉइस में सेंटेंस होता है। लेकिन अगर काम को किया जा रहा है लेकिन पैसिव वॉइस में, उसे डायरेक्ट नहीं किया जा रहा है, जैसे कि teacher scolded him for being late, यानी कि जो भी टीचर है उसने किसी इंसान को डांटा क्योंकि वो लेट हो गया था। ठीक है, सीधा बता दिया इसमें। लेकिन अग, तो ये एक्टिव वॉइस में हो गया। ठीक है, अगर इसी को पैसिव वॉइस में अगर हम लोग फॉर्म करते तो इसकी हिंदी कैसे निकलती, for being late he was scolded by the teacher, यानी कि टीचर के द्वारा उसे डांटा गया। ठीक है, आप समझ पा रहे होंगे दोनों में डिफरेंस क्या है। इसी तरीके से आप इसको देखेंगे, ये भी एक्टिव में जाएगा क्योंकि इसमें सीधे सीधे बात कह दी गई। लेकिन अगर ऑप्शन नंबर सी हम लोग देखें, my watch was lost, यानी कि मेरी जो घड़ी है वो खो गई थी। ठीक है, अब बाय समवन इसलिए नहीं लगा क्योंकि घड़ी खोई है तो भाई किसी इंसान से ही तो खोई होगी। ठीक है, इसलिए इन्होंने बाय समवन नहीं लगाया। तो इसलिए आप सभी को इसमें खुद से एनालाइज करना होगा कि किस तरीके से पैसिव और एक्टिव बनते हैं या फिर कौन सा सेंटेंस पैसिव में है। ठीक है, तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बहुत ही आसान ये ट्रिक है, आप देख लीजिए हिंदी में इस सेंटेंस को आ, क्या कहते हैं हिंदी में करके आप समझ जाएंगे कि ये एक्टिव में है या फिर पैसिव में है। ठीक है, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा कि do it का हमें पैसिव वॉइस बनाना है। ठीक है, अब it is done या it will be done या फिर लेट it be done या फिर it be done, ये तो हमारा पेट क्वेश्चन है जो कि हमारा बचपन से चलता चला आ रहा है। ठीक है, do it का पैसिव वॉइस, तो इसका आपका सीधा सा आंसर हो जाएगा लेट it be done, क्योंकि Do it इसमें कोई सब्जेक्ट नहीं है, इस वजह से ये लेट के द्वारा सेंटेंस बनाया गया है पैसिव वॉइस में। लेट it आपका ये, ये वाला सब्जेक्ट बन जाएगा, लेट it be done, यानी कि इस काम को किया जाना चाहिए। ठीक, क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका कि कौन सा इसमें फॉलोइंग वर्ड्स, मतलब इन चारों में से कौन सा ऐसा वर्ड है जो कि प्लूरल है, क्राइसिस या एनालिसिस या फिर क्राइटेरिया या फिर इंडेक्स। देखो माइनर सी मिस्टेक होती है लोगों से, आप सभी को थोड़े से सिंगुलर प्लूरल और ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रख के पेपर देने जाइएगा आप सभी। कुछ आ, क्या कहते हैं चीज़ों को ध्यान में रखना जो कि आ, कुछ अलग वर्ड्स होते हैं उन सभी को ध्यान में रखना, जैसे इंडेक्स, क्राइटेरिया या फिर करिकुलम या फिर ऐसी चीज़ें, कई कई सारे ऐसे शब्द हैं जिन्हें आपको पर्टिकुलर ध्यान में रखना पड़ेगा क्योंकि उन्हीं में से फंस जाता है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन की। तो बात कर लेते हैं इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा क्योंकि क्राइटेरिया आपका प्लूरल है जबकि इसका सिंगुलर क्या होता है, क्राइटेरियन होता है। ठीक है, क्राइटेरियन आपका होता है सिंगुलर। एक second, criterion C R I T E R I O N, ये आपका सिंगुलर होता है जबकि क्राइटेरिया आपका क्या होता है, प्लूरल होता है। क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका which one nouns is in plural, mice या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर बिलियर्ड्स या फिर न्यूज़। तो आपको मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था, ये क्वेश्चन आपका फिर से आया हुआ है, 2018 में भी आया हुआ था। माउस यानी कि चूहा जो होता है ये आपका सिंगुलर है, ठीक है, और इसका जो प्लूरल होता है वो आपका होता है M I C E mice. Clear है, आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, he was an orphan and lived with his uncle. In the above given sentence identify the gender of word orphan, यानी कि आपको ऑर्फन का जो जेंडर है वो आपको बताना है। ठीक है, आपको पर्टिकुलर इन्होंने पूछा है कि ऑर्फन का जेंडर क्या होगा, लेकिन बहुत सारे लोग इसमें क्या गलती करेंगे मैं आपको बता दूं। He was an orphan, आप यहाँ से देख लेंगे कि ही लगा है यानी कि मैस्कुलिन कोई बच्चा होगा, यानी कि कोई मेल जेंडर होगा, इसके लिए ऑर्फन लगा है। तो आप इसमें हो सकता है बहुत सारे लोग नहीं भी लगाएंगे, हो सकता है आप मैस्कुलिन जेंडर लगा दें, लेकिन ये आपका गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि पर्टिकुलर आपसे किसकी बात करी गई है, ऑर्फन की बात करी गई, और ऑर्फन आपका एक कॉमन जेंडर होता है, ठीक है, जो कि लड़की और लड़के दोनों के लिए यूज़ होता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स आपसे कह रहा है कि which one of the following words is not a coordinating conjunction, यानी कि इन चारों में से कौन सा ऐसा वर्ड है जो कि कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन नहीं है। ठीक है, यानी कि आपको एक वर्ड ऐसा पहचानना है जो कि कोऑर्डिनेट ना हो करके सबऑर्डिनेट है। ठीक है, तो आपका बट, फॉर, एंड ये सभी कोऑर्डिनेट कंजंक्शन है, जबकि आपका इफ जो है वो आपका क्या है, सबऑर्डिनेट कंजंक्शन है।
ठीक है, क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवन की। सेवन आपसे कह रहा है कि his thirst blank knowledge left him no leisure blank anything else, यानी कि इसमें आपको ब-, भरनी है चीज़ें, कौन सा प्रीपोजिशन इसमें दोनों में आ सकता है ये आपको बताना है, at at, on on, for for या फिर बाय बाय। देखिए अब इसमें हम लोग अगर, अ, हिंदी निकालने की कोशिश करें तो इसमें क्या होगा, his thirst, uh, for knowledge left him no leisure for anything else, यानी कि जो ज्ञान के लिए उसकी प्यास थी यानी कि थर्स्ट थी, उसने उसको किसी भी किसी और चीज़ की फुर्सत के लिए छोड़ा ही नहीं, ठीक है। इसलिए आपका दोनों में जो अप्रोप्रिएट होगा वो मेरे हिसाब से क्या क्लियर ही क्लियरली आप देख पा रहे होंगे, फॉर और फॉर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट आपसे कह रहा है कि the word fast in the sentence he is a fast writer, he is a fast writer, इसमें आपका जो फास्ट वर्ड है वो क्या है, नाउन है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है या फिर कंजंक्शन है। तो आप सभी इसमें बताइए। देखो he is a fast writer, यानी कि जो, अ, राइटर है उसकी विशेषता क्या बता रहा है, फास्ट बता रहा है, ठीक है। राइटर जो है उसकी विशेषता क्या है कि वो फास्ट है, यानी कि कोई एक इंसान है जो राइटर है लेकिन वो एक फास्ट राइटर है, ठीक है। राइटर की विशेषता बता रहा है फास्ट, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जो भी नाउन की विशेषता बताते हैं वो आपके एडजेक्टिव कहलाते हैं। क्लियर है आप सभी को, ठीक है। तो I hope आपको ये बात, अ, समझ में आ गई होगी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। नाइन आपसे कह रहा है कि which of the following is not a simple sentence, कौन सा आपका सिंपल सेंटेंस नहीं है ये आपको बताना है। She does not know good manners, या फिर she reads what she likes, या फिर he is a man of great knowledge, या फिर I have a costly book in my house. आपको इन सब में से बताना है कौन सा सिंपल सेंटेंस नहीं है, ठीक है। अब देखो बात कर लेते हैं, सिंपल नहीं होगा तो कॉम्प्लेक्स होगा, लेकिन हम लोग नॉर्मल सिंपल सेंटेंसेस की बात कर लें तो ये भी हमारा सिंपल सेंटेंस है, she does not know good manners, क्योंकि इसमें और कोई सेंटेंस ऐसा कुछ जुड़ा ही नहीं है। He is a man of great knowledge, ये भी सिंपल है। I have a very costly book in my house, ये भी सिंपल सेंटेंस है। लेकिन अगर बात ऑप्शन नंबर बी की करें, she reads what she likes, ठीक है, ये सिंपल सेंटेंस आपका नहीं है, इसलिए आपको ऑप्शन नंबर बी नाइन्थ का क्लियर हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। टेन आपसे कह रहा है कि he will be playing the piano in the concert day after tomorrow, ठीक है। इसमें आपको बताना है कि सेंटेंस कौन सा है। He will be playing, present indefinite tense है, बिल्कुल नहीं है। प्रेजेंट इंडेफिनिट में आपको पता ही है डू और डज लगता है, ठीक है, गलत हो जाएगा। फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है, ये भी नहीं है।
सिंस फॉर का यूज़ होता है। फ्यूचर इंडेफिनिट will shall नहीं है। फ्यूचर इम्परफेक्ट टेंस, एक ही आपको ऑप्शन बच रहा है, ऑप्शन नंबर बी। लेकिन बहुत सारे लोग समझे होंगे कि फ्यूचर इम्परफेक्ट सेंटेंस क्या होता है, ये तो गलत लग रहा है, क्योंकि कई लोगों ने बहुत पहली बार, बहुत सारे लोगों ने पहली बार इसका नाम सुना होगा। मैं आप सभी को बता दूँ कि फ्यूचर इम्परफेक्ट सेंटेंस जो, जो होता है उसी को आप क्या कहते हैं, फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस, ठीक है। इसी को आप क्या कहते हैं, फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस, ठीक है। इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा, क्योंकि विल के साथ बी और I N G लगने पे फ्यूचर इम्परफेक्ट टेंस यानी कि फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस बनता है। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। इलेवन आपसे कह रहा है कि which of the following sentences is the subject of verb a feminine gender noun, यानी कि आपको बताना है कि किसमें फेमिनाइन जेंडर सब्जेक्ट के रूप में यूज हुआ है। ऑल द मेल मेंबर्स गलत है, all the young men have arrived ये भी गलत है, all the old men have arrived ये भी गलत है, all the female members have arrived, इसमें सीधा सीधा आपको दिख रहा है कि फेमिनाइन जेंडर यूज हुआ है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से आपका राइट हो जाएगा। बात कर लेते क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। ट्वेल्व आपसे कह रहा है कि ये आपका पेडागॉजी का क्वेश्चन आ गया है, ठीक है। 2019 में आपका पेडागॉजी से आपका एक क्वेश्चन आपका डायरेक्ट पूछा गया है, इसको आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा, मैं आप सभी को बताती हूँ। The method of teaching in which the teacher tries to establish a link between the foreign language word and the object without the interference of the learner's mother tongue is called. यानी कि आपको इसमें ये समझाया गया है कि ऐसी कौन सा मेथड है जिसमें आपको फॉरेन लैंग्वेज अगर सिखाई भी जाती है तो आपकी मदर टंग पे कोई भी इफेक्ट नहीं आना चाहिए, ठीक है, कोई भी इंटरफेरेंस नहीं आना चाहिए। स्ट्रक्चरल मेथड है या फिर बाइलिंगुअल है या फिर ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड है या फिर डायरेक्ट मेथड है। तो एक डायरेक्ट मेथड ऐसा है, इस अगर आप लोगों ने पेडागॉजी पढ़ी होगी तो इसमें आपको बताया गया होगा, डायरेक्ट मेथड है जिसमें आपको बताया जाता है कि आ, मतलब आ, सेम चीज़ आपको क्लियर करी जाती है, ठीक है। Direct method is called a system of teaching a foreign language using only that language and without emphasis on the study of grammar और मदर टंग। क्लियर है आप सभी को? यानी कि आपकी मदर टंग और ग्रामर पे कोई भी प्रभाव नहीं आएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा ट्वेल्व का। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। थर्टीन आपसे कह रहा है कि if you are testing your students comprehension of written English, you are testing your understanding what they have just read या लिसनड या फिर स्पोकन या फिर रिटन। अब इसमें आपका कॉमन सेंस चलेगा कि आप मान लो कोई भी आपका स्टूडेंट है, अगर आप उसकी रिटन मतलब कोई इंग्लिश की कॉपी देख रहे हैं जो उसने राइट की हुई है या फिर लिखी हुई है, तो आप उसकी कौन सी नॉलेज को देखना चाह रहे हैं या फिर कौन सी नॉलेज को समझना चाह रहे हैं या फिर आप क्या देखना चाह रहे हैं उसमें। तो ऑब्वियसली अगर कोई स्टूडेंट कुछ चीज़ को पढ़ा होगा उसने कभी, तभी तो वो अपनी कॉपी में लिखेगा। इसलिए आप उसकी रीडिंग स्किल को जानना चाह रहे होंगे, रीडिंग स्किल को पहचानना चाह रहे होंगे, तभी आप उसकी जो written English, comprehension of written English है, उससे आप क्या करेंगे, उसकी रीडिंग स्किल को टेस्ट करेंगे। क्लियर है? तो थर्टीन का आपका जो हो जाएगा वो ए राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। फोर्टीन आपसे कह रहा है कि करेक्ट सेंटेंस आपको बताना है, प्लीज़ लिसन योर टीचर या फिर please listen towards your teacher, please listen of your teacher या फिर please listen to your teacher. Clear है? अब आपको इसमें बताना है कि कौन सा सही है। ठीक है, तो देखो आपको सीधे सीधे पता चल रहा होगा कि आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, please listen to your teacher, क्योंकि लिसन के साथ जब आप योर टीचर के साथ सेंटेंस बनाएंगे तो इसमें प्रीपोजिशन आपका टू ऐड होगा। तो फोर्टीन का आपका डी सही हो जाएगा। बात कर लेते क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और लास्ट सेंटेंस की। आपसे कह रहा है कि find out the correct sentence या sentences, I am not believing him या फिर बोथ ऑफ द अबव या नन ऑफ द अबव या फिर आई डोंट बिलीव हिम। ये इसी तरीके से ऑप्शंस आए हुए थे, इसमें मैंने कुछ अलग नहीं किया हुआ है। ठीक है, तो आपको करेक्ट सेंटेंस बताना है, तो मेरे हिसाब से आप इसमें करेक्ट सेंटेंस पहचान सकते हैं। आई डोंट बिलीव हिम यानी कि मैं उस पर विश्वास नहीं करता हूँ, ये आपका राइट सेंटेंस है पंद्रह का डी। क्लियर है आप सभी को? तो आज की वीडियो में हम लोगों ने पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में पंद्रह क्वेश्चन और डिस्कस कर लेंगे और आपको दो हज़ार उन्नीस का इंग्लिश का पेपर सॉल्व हो जाएगा। वीडियो को ख़त्म करने से पहले हर बार की तरह आपको बता दूं, हमारे यहाँ एल टी ग्रेड का बैच चल रहा है सिर्फ और सिर्फ सिक्स नाइन नाइन रेट में। अगर आपको इसमें इनरोल होना चाहते हैं तो आप इन दोनों नंबर पे कॉल करके क्वेरी अपनी ले सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हो अपनी सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आपको पसंद आए तो बैच में इनरोल हो सकते हैं विद क्वालिटी कंटेंट और बहुत ही ऑप्टिमम फीस में। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट फिफ्टीन क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखिएगा।